डियर स्टूडेंट, आपने ऐसे वीडियो पे क्लिक किया है जिसपे आपके भविष्य बनने वाला है, क्योंकि यूट्यूब का एकमात्र चैनल है जो बालाजी प्रकाशन का एक एक क्वेश्चन का सोल्यूशन प्रत्येक चैप्टर का प्रोवाइड करता है। और यहाँ पे मेरे चैनल सभी चैप्टर के एक एक क्वेश्चन का सोल्यूशन उपलब्ध है। और इस वीडियो में मैं बताऊंगा बालाजी प्रकाशन का जो हमारा चैप्टर नंबर वन है वास्तविक संख्या, उसका हम देखेंगे Exercise 1.1 का क्वेश्चन नंबर वन से नाइन तक का प्रश्न, और लास्ट तक देखिए इजीली सभी प्रश्न आपको समझ में आ जाएंगे। और आपके पास यदि बालाजी प्रकाशन का बुक नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में मेरे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया गया, वहाँ से आप जाकर आप पीडीएफ में क्या कर सकते हैं, उस बुक को डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो को चलिए स्टार्ट करते हैं और बताते हैं प्रश्नों को हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं। तो देखिए स्टूडेंट, इन प्रश्नों को हम लोग आसानी से सॉल्व कर लेंगे, लेकिन उसके पहले कुछ चीज़ों को हमको समझना पड़ेगा। तो यहाँ पे स्टूडेंट एक चीज़ मैं बता दूं कि आप जैसे भाग करते हैं, जैसे पाँच से यदि हम भाग करते हैं, मान लीजिए यहाँ पे चौबीस में, तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे लिखते हैं पाँच चौको को यहाँ पे बीस लिखते हैं और यहाँ पे घटाते हैं तो हमारा चार शेषफल आता है। तो यहाँ पे जो ये वाला पार्ट है इसको हम लोग कहते हैं भाजक। आप लोग पढ़े भी होंगे, छोटे क्लासों में पढ़े होंगे, भाजक आ जाता है। इसको हम लोग क्या कहते हैं स्टूडेंट, भाज्य कहते हैं। ये हमारा क्या होता है, भागफल होता है। इसको हम लोग क्या कहते हैं, भागफल। और स्टूडेंट ये जो नीचे बचता है ये हमारा क्या होता है, शेषफल होता है। ये सारी चीज़ें आप जानते होंगे। देखिए चीज़ें वही है, जैसे आप लोगों ने भाग विधि से क्या किया था, मसल निकालना सीखा था, वैसे ही क्या करना है यहाँ पे भी निकालना है। लेकिन यहाँ पे एक नया चीज़ ये आ गया है कि यहाँ पे मसल ज्ञात करना, हमें क्या करना है, यूक्लिड विभाजक परिमेयिका से ज्ञात करना है, ठीक है ना। बिल्कुल वही तरीका हम भाग ही करेंगे, लेकिन वहाँ पे स्टेप थोड़ा सा आपको ध्यान देना है। अगर भाग करना आता है, अगर भाग विधि से आप मसल निकालना जानते हैं तो ईजिली क्या करेंगे, यूक्लिड विभाजन परिमेयिका से भी क्या कर सकते हैं, मसल निकाल सकते हैं। देखिएगा दोनों तरीका मैं बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि बोर्ड के पेपर में आपको कैसे लिखना है कि आपको पूरा का पूरा नंबर वहां पे मिल जाए। तो यहाँ पे देखिए हमने फार्मूला भी पढ़ा था, यहाँ पे हमने पढ़ा था कि भाज्य बराबर होता है, भाज्य बराबर होता है हमारा भाजक और गुणे यहाँ पे होता है भागफल, और हमारे स्टूडेंट क्या होता है, प्लस होता है शेषफल। जैसे इसके द्वारा हम लोगों ने पढ़ा था जब छोटे क्लासों में अपने भाग को चेक करते थे क्या जो अपने भाग लगाया वो सही है कि नहीं है। तो जैसे देखिए अगर इन दोनों का गुणा करें, पाँच को बीस होगा, अब बीस में चार जोड़ेंगे तो चौबीस भाज्य के बराबर आ जा रहा है कि नहीं आ जा रहा। तो देखिए हमारे क्लास टेंथ में क्या किया है, इसी चीज़ को अपने भाषा में ये लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है यहाँ पे ये बताता है कि यदि ए में बी से भाग किया जाए, जैसे ए में क्या किया जाए, बी से भाग किया जाए, तो यहाँ पे भागफल कुछ आएगा तो उस भागफल को यहाँ क्या माना गया है, क्यू माना गया है, और शेषफल को आर माना गया है। तो यहाँ से जो फार्मूला बनता है हमारा बनता है ए बराबर बनता है बी क्यू प्लस आर. तो इसी का हम लोग यूज करेंगे यहाँ पे। जैसे यहाँ पे इस इस तरह से ना लिख के हम लोग क्या लिखेंगे, ए बराबर बी क्यू प्लस आर. तो आपको याद रखना ए हमारा क्या है, भाज्य है, बी हमारा भाजक है, और क्यू क्या है, भागफल है, और आर यहाँ पे क्या है, शेषफल है, ठीक है ना। आर का जब भी प्रयोग करेंगे तो उसका मतलब होता है रिमाइंडर, यानी शेषफल से मतलब होता है। तो बिल्कुल तरीका हमारा यही है, लेकिन यहाँ पे क्या किया गया, एक थोड़ा सा स्टैंडर्ड फॉर्म में इसको क्या किया गया है, लिख दिया गया है, ठीक है ना। अगर ये चीजें समझते हैं तो इजीली इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं होगा। स्टूडेंट कुछ चीजों को और आपको याद रखना है, जैसे प्राकृतिक संख्या क्या होती है, पूर्ण संख्या क्या होती है, स्वाभाविक संख्या क्या होती है। तो इन सभी परिभाषाओं के उदाहरण के द्वारा मैंने क्या किया, एक वीडियो में बताया है, तो बेसिक का वीडियो आप देख लीजिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। उसके बाद चलिए हम लोग क्या करते हैं, इस क्वेश्चन को क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं।
तो देखिए सुनो, यहाँ पे हम भाग करेंगे एक हज़ार एक सौ बावन से हम करेंगे एक हज़ार छः सौ चौंसठ में। तो यहाँ पे हमें लिखना है एक हज़ार एक सौ बावन और हमें भाग करना है एक हज़ार छः सौ हमारा क्या है चौंसठ में। तो यहाँ पे इसमें आपको भाग करना आता ही होगा कि आपको। तो यहाँ पे देखिए जब हम दो बारी करेंगे तो ये बहुत अधिक आ जाएगा, तो हम एक बारी में लेंगे। एक बारी में हमारा क्या आएगा स्टूडेंट, यहाँ पे एक हज़ार एक सौ बावन, यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे माइनस करना है। तो चार में से दो जाएगा तो दो बचेगा और छः में से पाँच जाएगा तो एक बचेगा, छः में से एक जाएगा तो पाँच हो जाएगा। ये हमारा आप चाहें तो काट सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे जीरो लिख लें, क्योंकि एक में से एक जाएगा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा ध्यान देना है कि यहाँ पे जो शेषफल आता है फिर यहाँ पे ये भाजक बन जाता है और यहाँ पे ऊपर जो भाजक रहता है वो यहाँ पे क्या बन जाता है, भाज्य बन जाता है। तो यहाँ पे देखिए ये भाजक बना दिए और इसको हमारा जो ऊपर भाजक था इसको क्या करना है, यहाँ पे भाज्य बनाना। तो ये यहाँ पे हो जाएगा एक हज़ार एक सौ बावन। फिर वही प्रोसेस अपनाना, जैसे ऊपर भाग किए हैं बिल्कुल उसी की तरह से क्या करना है, यहाँ पे भी आपको भाग करना है। तो यहाँ पे देखिए तीन बारी में बहुत अधिक आ जाएगा, तो यहाँ पे दो बारी में लेना है। यहाँ पे दो लिख देंगे और गुणा करेंगे तो दो दूना चार हो जाएगा और दो एकम दो, यहाँ पे दो पच्चीस आपका हो जाएगा दस। यहाँ पे फिर से माइनस करना है तो बारह में से चार घटाएंगे तो आपका आठ हो जाएगा और यहाँ पे चार बचेगा, चार में से दो घटाएंगे तो आपका दो होगा, एक में से जीरो जाएगा तो एक होगा, यानी एक सौ अट्ठाईस हो गया। यहाँ पे एक में से एक जाएगा जीरो हो जाएगा, तो इसको लिखने की आवश्यकता नहीं है। बिल्कुल वही प्रोसेस हम अपनाएंगे, यहाँ पे भाजक बनाएंगे और ऊपर जो भाजक था उसको भाजक बनाएंगे तो यहाँ पे हो जाएगा पाँच सौ बारह। ये आसानी से हमारा क्या हो जाएगा, चार बारी में कट जाएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे चार और यहाँ पे लिख देंगे पाँच सौ बारह। यहाँ पे घटाएंगे तो सब जीरो हो जाएगा। तो जब शेषफल आपका जीरो आ जाए तो वहीं आपको छोड़ देना है। और यहाँ पे जो लास्ट वाला भाजक होता है वही हमारा क्या होता है, मसा होता है, जिसको हम लोग कहते हैं एच सी एफ कहते हैं। लेकिन ये तो हमारा तरीका हो गया जो हम लोग पढ़े हैं, लेकिन यहाँ पे क्लास टेंथ में आपको क्या करना है, जो मैं तरीका बता रहा हूँ उसी तरीके से आपको क्या करना है, पेपर में लिखना है। और प्रश्न पूछता है कि यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका द्वारा क्या कीजिए, यहाँ पे एच सी एफ ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे आपको लिखना है कि यूक्लिड, क्या लिखना है, यूक्लिड विभाजक, यहाँ पे लिखना है यूक्लिड विभाजक प्रमेयिका से, प्रमेयिका से। तो ये आपको हेडिंग बना लेना है और यहाँ पे लिखना कैसे है, तो मैंने जब शुरू में आपको बताया था कि भाज्य बराबर क्या होता है, भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल, तो वही फार्मूला यहाँ पे अप्लाई करना है। तो यहाँ पे देखिए जो हमारा पहला जो हम भाग किए तो ये हमारा भाज्य क्या हो रहा है एक हज़ार छः सौ चौंसठ, तो यहाँ पे लिखना एक हज़ार छः सौ चौंसठ बराबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, भाजक गुणे भागफल, यानी एक हज़ार एक सौ बावन गुणे एक, यानी लिखेंगे एक हज़ार एक सौ बावन गुणे एक प्लस शेषफल यहाँ पे कितना है पाँच सौ बारह, तो यहाँ पे लिख देना आपको पाँच सौ बारह। और लास्ट में यहाँ पे एक चीज़ लिख रहा है कि R not equal to zero, R not equal to zero का मतलब होता है कि शेषफल यहाँ पे क्या स्टूडेंट जीरो नहीं है, यहाँ पे शेषफल क्या है पाँच सौ बारह है। तो जब शेषफल आपका जीरो आ जाएगा वहाँ पे आपको क्या करना है, छोड़ देना है। फिर देखिए जिस प्रकार इस स्टेप को हमने यहाँ पे लिखा है बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पे लिखना है। जैसे यहाँ पे ये भाज्य है और ये भाजक है और ये मेरा भागफल है और यहाँ पे ये क्या है शेषफल है। तो यहाँ पे लिखेंगे एक हज़ार एक सौ बावन बराबर यहाँ पे हो जाएगा पाँच सौ बारह, पाँच सौ बारह गुणे यहाँ पे क्या हो जाएगा दो और प्लस शेषफल होता है, तो शेषफल कितना 128, तो यहाँ पे लिख लेना 128। ये भी हमारा क्या हो रहा है जीरो के बराबर नहीं हो रहा है, तो इसको हमें लिख देना है। और यहाँ पे देखिए लास्ट वाला स्टेप भी हमको क्या करना है इसी तरह से लिखना है, यानी जैसे हमने ऊपर वाला स्टेप लिखा है आपका जितना भी यहाँ पे भाग किए होंगे सभी को क्या करना है स्टेप वाइज ऐसे लिख देना है। यही हमें क्या करना है क्लास टेंथ में आपको करना है। इसी को हम लोग कहते हैं यूक्लिड विभाजक प्रमेय द्वारा एचसीएफ ज्ञात करना। तो आसानी से आपको समझ में आ जाएगा स्टूडेंट, सिर्फ वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। यहाँ पे भाज हमारा क्या है 512, तो यहाँ पे लिखते हैं 512 बराबर यहाँ पे देखिए भाजक है 128, तो यहाँ पे लिखते हैं 128 गुणे यहाँ पे भागफल चार है तो यहाँ पे लिखते हैं चार और शेषफल जीरो है तो यहाँ पे जीरो, आर यहाँ हो गया जीरो के बराबर। जब जीरो के बराबर आएगा वहीं पे आपको छोड़ देना है। और यहाँ पे जो लास्ट वाला आपका भाजक होता है वही हमारा क्या होता है एचसीएफ होता है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि एच सी एफ ब्रैकेट में लिखेंगे एक हज़ार एक सौ बावन और कामा देंगे एक हज़ार छः सौ चौंसठ, क्योंकि इन्हीं दोनों संख्याओं का हमें क्या करना था एच सी एफ निकालना था। और यहाँ पे हमारा हो जाएगा एक सौ अट्ठाईस। लेकिन यहाँ पे आपको छोड़ नहीं देना है कि जब एच सी एफ पूछता है तो यहीं पे आपको छोड़ देना है, लेकिन यहाँ पे पूछ रहा है कि वह बड़ी से बड़ी संख्या हमें क्या करना है ज्ञात करना है। तो यहाँ पे लिखेंगे आंसर डाल के, कैसे लिखेंगे तो लिखेंगे आंसर, लिखेंगे कि ग्यारह बावन व सोलह चौंसठ को पूर्णतया विभाजित विभाजित करने वाली करने वाली सबसे बड़ी संख्या सबसे बड़ी संख्या 128 है। अगर ऐसे लिखते हैं स्टूडेंट, अगर पेपर में ये प्रश्न आ जाता है, अगर बिल्कुल इस तरीके से लिखते हैं आपको पूरा का पूरा नंबर मिलेगा, आपको कोई रोक नहीं सकता है कि नंबर पाने में, ठीक है ना स्टूडेंट। तो इस तरह से इजीली हम क्या कर सकते हैं, ऐसे प्रश्नों को सॉल्व कर सकते हैं। तो मुझे आशा है स्टूडेंट ये प्रश्न तो आपको समझ में आ ही गया होगा। अगर वीडियो को लास्ट तक देखते हैं तो सभी प्रश्न आपको आसानी से समझ में आ जाएंगे। और काफ़ी इंपॉर्टेंट इसमें प्रश्न मैंने लिया है, प्रश्न नंबर एक से लेकर नौ तक के प्रश्न को मैं इसमें सॉल्व कराऊंगा। अगर स्टूडेंट आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यही एकमात्र यूट्यूब पे ऐसा चैनल है जो बालाजी प्रकाशन का प्रत्येक चैप्टर का सोल्यूशन और एक एक क्वेश्चन का सोल्यूशन आपको प्रोवाइड किया गया है। यहाँ पे साइंस भी आपको पढ़ने के लिए मिलता है, इंग्लिश भी पढ़ने के लिए मिलता है और मैथ भी पढ़ने के लिए मिलता है। मैंने क्या किया है, विज्ञान के दो सौ से ऊपर यानी चैप्टर वाइज जितने भी आपके अंकित प्रश्न है सबको क्या किया है सॉल्व करा दिया है। आप लिस्ट में जाके चेक कीजिए, सभी आपको वीडियो आपको मिल जाएगा। तो चलिए हम देखते हैं प्रश्न नंबर दो को। अगर तो देखिए हमारे दो नंबर का प्रश्न क्या कह रहा है, यहाँ पे बता रहा है किसी धनात्मक पूर्णांक यम के लिए वह रूप ज्ञात कीजिए जिसमें प्रत्येक धनात्मक समपूर्णांक को लिखा जा सकता है। यहाँ पे देखिए धनात्मक समपूर्णांक का मतलब यानी जो भी यहाँ पे संख्या लिखा जाए वहाँ पे कोई भी वैल्यू रखे, चाहे एक रखे, दो रखे, तीन रखे, वहाँ पे सम संख्या ही प्राप्त होना चाहिए। तो वहाँ पे जो इसका मानक रूप होता है स्टूडेंट हमारा क्या होता है टू एम होता है। लेकिन लिखेंगे कैसे यहाँ पे, तो यहाँ पे लिखेंगे कि वह संख्या जिसमें प्रत्येक प्रत्येक धनात्मक धनात्मक समपूर्णांक को लिखा जा सकता है, समपूर्णांक को लिखा जा सकता है, लिखा जा सकता है वह, यहाँ पे कुछ भी मान सकते हैं, टू एम लिख सकते हैं, टू एक्स लिख सकते हैं, आपके ऊपर निर्भर करता है, टू क्यू लिख सकते हैं, टू पी लिख सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे टू एम के रूप में क्या किया जाता है उसे लिखा जा सकता है। लेकिन यहाँ पे स्टूडेंट हमें प्रूव करके दिखाना पड़ेगा कि यहाँ पे जो भी संख्या है हमारा क्या होना चाहिए, सम होना चाहिए। तो यहाँ पे यदि एन बराबर आप क्या रखें, एक रखें, दो रखें, तीन रखें, ऐसे रखते जाएंगे तो यहाँ पे देखिए कौन सी संख्याएं प्राप्त होंगी। अगर यहाँ पे एम के जगह पे एक रखा जाए तो हमारा दो मिलेगा, दो रखेंगे तो हमारा चार हो जाएगा, तीन रखेंगे तो छः हो जाएगा। ऐसे करके हमें संख्याएं मिलती जाएंगी और ये जो भी संख्या है हमारा क्या है, सम संख्या है, ठीक है ना। इजीली देख सकते हैं यहाँ पे जो भी संख्या है क्या है, सम संख्या प्राप्त हो रहा है। तो इजीली आप समझ गए हैं कि आपका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे टू एम ही हो जाएगा, ठीक है ना। इसी तरह से हमें क्या करना है, प्रश्न नंबर तीन को भी लिखना है, लेकिन यहाँ पे हमसे पूछ रहा है कि धनात्मक विषम संख्या के रूप में हो, तो यहाँ पे मैं इसका भी सोल्यूशन बता देता हूँ। यहाँ पे लिख देता हूँ सोल्यूशन नंबर हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा थ्री। तो यहाँ पे सेम टू सेम यहाँ पे लिखते जाएंगे, यहाँ पे सम के जगह पे आप लिख लीजिएगा विषम, और वो संख्या हमारा होता है टू एम प्लस वन, ठीक है। क्या होता है, टू एम प्लस वन। इसका भी लाइव प्रूफ आप लोग देख लीजिए। यहाँ पे हम क्या कहते हैं, अगर एन बराबर एक रखें, दो रखें, तीन रखें तो हमें विषम संख्या प्राप्त होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए अगर एक रखेंगे तो दो एकम दो हो जाएगा और दो एक जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा आपका तीन मिलेगा। फिर यहाँ पे देखिए अगर दो रखें तो दो दूना चार, चार एक कितना हो जाएगा आपका पाँच हो जाएगा। अगर तीन रखते हैं तो तीन दूना छः, छः एक कितना हो जा रहा है सात हो जा रहा है। तो यहाँ पे जो भी संख्याएं मिल रही है स्टूडेंट हमारा क्या मिल रही है, विषम संख्याएं मिल रही है। क्या मिल रही है, विषम संख्याएं मिल रही है। तो यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। यहाँ पे अगर ऐसे प्रश्न पूछता है तो आपको सिर्फ क्या करना है, ये आंसर लिख देना है, टू एम लिख देना है। यहाँ पे क्या लिखना है, टू एम प्लस वन। इसको आप लोग याद रखिएगा, इसका प्रयोग हम आगे के प्रश्नों में करेंगे। तो स्टूडेंट मुझे आशा है कि प्रश्न नंबर दो और तीन तो आपको इजीली समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया हो तो इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। फिर हम देखते हैं प्रश्न नंबर चार को कैसे हम लोग सॉल्व करते हैं। देखिए नंबर जो चार नंबर प्रश्न, यहाँ भी हमें क्या करना है, एचसीएफ ज्ञात करना है, लेकिन हम इसको ज्ञात करेंगे यूक्लिड विभाजन प्रमेय के द्वारा। तो यहाँ पे देखिए सात बारी में इससे अधिक आ जाएगा, तो यहाँ पे छह बारी मिलेंगे। छह बारी में जो हमारा आएगा दो हज़ार चार सौ तीस आएगा। कितना आएगा, दो हज़ार चार सौ यहाँ पे तीस। इसके बाद हमें क्या करना है, इसको माइनस करना है। तो यहाँ पे माइनस करेंगे तो जीरो में से जीरो जाएगा जीरो, यहाँ पे बारह में से तीन माइनस करेंगे तो नौ होगा, यहाँ पे चार में से चार जाएगा जीरो हो जाएगा, दो में से दो जाएगा जीरो, यहाँ पे कितना हो जाएगा आपको नब्बे मिल रहा है। तो ये जो नब्बे है हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे भाजक बनेगा और ऊपर जो भाजक था वो हमारा क्या बन जाएगा, भाज्य बन जाएगा। तो यहाँ पे हो जाएगा बीच में चार सौ पाँच, यहाँ पे देखिए पाँच बारी में इससे अधिक आ जाएगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, चार बारी में लेंगे और चार बार जब गुणा करेंगे नौ चौको छत्तीस होता है, यानी तीन सौ साठ यहाँ पे हो जाएगा। और यहाँ पे जब माइनस करेंगे तो यहाँ पे पाँच बचेगा और 10 में से 6 जाएगा तो हमारा 4 बचेगा, ये तो हमारा 3 में से 3 जाएगा 0 हो जाएगा। फिर यहाँ पे ये भाजक बनेगा और यहाँ पे जो भाज्य हो जाएगा हमारा 90 हो जाएगा और यहाँ पे आसानी से 90 क्या हो जाएगा, दो बारी में कट जाएगा, तो यहाँ पे लिख देंगे 90 और यहाँ पे हो जाएगा शेषफल 0। यानी यहाँ पे जो हमारा एच सी एफ आ गया यहाँ पे 45, लेकिन इसे क्या करना, ऐसे ही नहीं छोड़ देना, आपको लिखना है कि यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, यहाँ पे आपको लिखना है यूक्लिड, यहाँ पे लिखना है यूक्लिड विभाजक, यहाँ पे लिखना है यूक्लिड विभाजक प्रमेयिका से, ये हमारा हो जाएगा प्रमेयिका से। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे करना क्या है कि जो फार्मूला मैंने बताया था कि भाज्य बराबर क्या होता है, भाजक गुणे हमारा क्या होता है भागफल और प्लस क्या होता है शेष। तो यहाँ पे देखिए जो हमारा भाज्य है कितना दिया है 25 और यहाँ पे 20 है, तो और बराबर यहाँ हो जाएगा 405 गुणे 6, यहाँ पे हो जाएगा 405 गुणे 6 प्लस हमारा शेषफल कितना है 90, तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं 90। फिर देखिए यहाँ पे जो भाज्य है कितना है 405, तो यहाँ पे लिखते हैं 405 बराबर यहाँ पे भाजक है 90, तो यहाँ पे लिखेंगे 90 गुणे हमारा हो जाएगा, यहाँ पे भागफल कितना है 4 और प्लस यहाँ पे शेषफल कितना आया है 45, तो यहाँ पे हम लोग लिख लेते हैं 45। यहाँ लिख लीजिएगा are not equal to zero, यहाँ भी लिखेंगे are not equal to zero और यहाँ पे जो हमारा भाज्य है 90 है, तो यहाँ पे लिखेंगे 90 बराबर पैंतालीस गुणे दो, यहाँ पे हो जाएगा पैंतालीस गुणे दो प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा जीरो, यहाँ पे रिमाइंडर की जो वैल्यू है जीरो आ गई। तो यहाँ पे जो एच सी एफ हो जाएगा, यहाँ पे लिखना पड़ेगा आपको कि एच सी एफ किसका किसका आप निकालें एच सी एफ, तो यहाँ पे देख सकते हैं आपने निकाला है 405 और 2520 का, तो यहाँ पे लिखेंगे 405 कामा 2520, यहाँ पे लिखेंगे 2520 हमारा हो जाएगा यहाँ पे 45। तो यही हमारा क्या हो जाएगा एच सी एफ हो जाएगा। तो पेपर में आपको क्या करना है, यहाँ पे भाग वाला भी लिखना है और यूक्लिड विभाजन प्रमेय के द्वारा भी क्या करना है आपको लिखना। अगर ऐसे लिखते हैं तो आपको पूरा का पूरा नंबर मिलेगा। तो ये भी प्रश्न आपको समझ में आ गया होगा। अब चलिए हम देखते हैं प्रश्न नंबर पाँच को। प्रश्न नंबर पाँच का जो भाग का प्रोसेस है थोड़ा सा लंबा होगा, तो इसको सावधानीपूर्वक आप समझिएगा। तो देखिए नंबर पाँच नंबर में हमें क्या करना है, एच सी एफ ज्ञात करना है। यहाँ पे आपको लिखे चाहे ना लिखे, आपको क्या करना है, यूक्लिड विभाजन प्रमेय के द्वारा ही क्या करना है आपको ज्ञात करना है। तो यहाँ भी हम क्या करेंगे, 960 से हम भाग करेंगे 1575 में, तो यहाँ पे हम लिखेंगे 960 और यहाँ पे बीच में लिख देंगे 1500 हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे 75। यहाँ पे देखिए एक बारी में हमारा ये जाएगा, तो यहाँ पे लिखेंगे 960 और यहाँ पे जब माइनस करेंगे तो यहाँ पे पाँच में से जीरो जाएगा पाँच हो जाएगा, सात में से छः जाएगा एक, और यहाँ पे पंद्रह में से हमें क्या करना है नौ को माइनस करना है, तो यहाँ पे बचेगा छः, तो ये हो जाएगा 615। अब यहाँ पे देखिए 615 को भाजक बनाना है और हमें क्या करना है 960 को यहाँ पे भाज बनाना, तो यहाँ पे हो जाएगा 960। यहाँ फिर देखिए हमारा एक बार में ही जाएगा, तो यहाँ पे लिखेंगे एक और यहाँ पे लिखेंगे 615। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे माइनस करना है, तो 10 में से 5 माइनस करेंगे तो 5 हो जाएगा, ये हासिल दिया है तो 5, 5 में से 1 जाएगा 4 बचेगा, और यहाँ पे 9 में से 6 घटाएंगे तो यहाँ पे 3, यानी 345। फिर इसको भाजक बनाइए और यहाँ पे लिखिए 615 को यहाँ पे भाज्य के रूप में। फिर यहाँ पे भी एक ही बार में जाएगा तो यहाँ पे एक लिखते हैं और यहाँ पे लिखते हैं 345। तो यहाँ पे देखिए स्टूडेंट जब इसको माइनस करेंगे तो पाँच में से पाँच जाएगा जीरो, ग्यारह में से चार जाएगा तो आपका सात बचेगा और यहाँ पे पाँच में से तीन जाएगा तो दो, यानी दो सौ सत्तर। अब दो सौ सत्तर यहाँ पे भाजक बनेगा और तीन सौ पैंतालीस यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे भाज्य हो जाएगा। फिर देखिए यहाँ पे एक बारी में ये कटेगा और यहाँ पे हो जाएगा दो सौ सत्तर और यहाँ पे माइनस करेंगे तो यहाँ पे पाँच हो जाएगा और यहाँ पे चौदह में से सात घटाएंगे तो आपका सात हो जाएगा और यहाँ पे दो में से दो जाएगा तो ये कट जाएगा। यहाँ पे बचा पचहत्तर और यहाँ पे पचहत्तर भाजक हो जाएगा और दो सौ सत्तर स्टूडेंट यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपका भाज्य हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए स्टूडेंट हमारा तीन बारी में हमारा हो जाएगा दो सौ, यहाँ पे लिख देंगे पच्चीस और इसको माइनस करना है तो दस में से पाँच जाएगा पाँच बचेगा, छः में से दो जाएगा तो चार बचेगा। ये हमारा फिर यहाँ लिखेंगे पचहत्तर और यहाँ पे एक बारी में जाएगा तो हमारा हो जाएगा यहाँ पे पैंतालीस घटाएंगे तो हमारा ये जीरो हो जाएगा और यहाँ पे सात में से चार जाएगा तो तीन तीस और यहाँ पे हम लिखेंगे 45, फिर यहाँ पे तीस से कम तीस हो जाएगा और यहाँ पे स्टूडेंट आप घटाएंगे तो आपका इजीली आएगा पाँच और यहाँ पे बच जाएगा आपका एक। तो यहाँ पे इजीली कट जाएगा, यहाँ पे तीस लिख के यहाँ पे एक बारी में क्या करेंगे काट देंगे और यहाँ पे जो एच सी एफ हो जाएगा हमारा क्या हो जाएगा पंद्रह हो जाएगा। तो ये प्रोसेस थोड़ा सा लंबा है, अब इसे ही हमें क्या करना है यूक्लिड विभाजन प्रमेय के द्वारा लिखना। देखिए हो सकता है नीचे वाला पार्ट आपको दिखाई ना दे तो यहाँ पे मैं लास्ट यहाँ पे लिख देता हूँ लास्ट वाले पार्ट को, तो यहाँ पे तो पंद्रह हो जाएगा और यहाँ पे जो भाजक तीस है यहाँ पे भाज्य के रूप में उतारेंगे और ये दो बारी में कट जाएगा तो ये हमारा तीस कट गया और यहाँ पे देख सकते हैं ये जो लास्ट वाला आपका भाजक है वही क्या हो जाएगा एच सी एफ हो जाएगा, यानी पंद्रह यहाँ पे क्या हो जाएगा एच सी एफ हो जाएगा। लेकिन इसको लिखेंगे कैसे, तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि यूक्लिड, यहाँ पे लिखा जाएगा यूक्लिड विभाजक, विभाजक प्रमेयिका से, प्रमेयिका से। तो यहाँ पे तरीका वही होगा जैसे मैंने आपको बताया था। यहाँ पे पहले क्या लिखेंगे कि पंद्रह पचहत्तर, यहाँ पे लिखेंगे पंद्रह पचहत्तर बराबर यहाँ पे हो जाएगा नौ सौ साठ गुणे एक प्लस यहाँ पे जो शेषफल है कितना है छः सौ पंद्रह, तो यहाँ पे लिखते हैं छः सौ पंद्रह आर नॉट इक्वल टू यहाँ पे जीरो लिखेंगे। उसके बाद दूसरा स्टेप में आना है तो यहाँ पे दिया हुआ है नौ सौ साठ बराबर यहाँ पे हो जाएगा छः सौ पंद्रह और गुणे यहाँ पे एक प्लस यहाँ पे शेषफल कितना है देख सकते हैं तीन सौ पैंतालीस, तो यहाँ पे लिखेंगे तीन सौ पैंतालीस are not equal to zero. बिल्कुल उसी तरह से लिखना है छः सौ पंद्रह, यहाँ पे छः सौ पंद्रह बराबर यहाँ पे आपका हो जाएगा तीन सौ पैंतालीस और गुणे यहाँ पे देख सकते हैं एक है तो यहाँ पे लिखते हैं एक प्लस यहाँ पे दो सौ सत्तर शेषफल है तो लिखते हैं दो सौ सत्तर are not equal to zero हो जाएगा। उसी प्रकार यहाँ पे जब आएंगे तो आपका हो जाएगा तीन सौ पैंतालीस बराबर दो सौ सत्तर गुणे एक प्लस आपका यहाँ पे आया है पचहत्तर, तो यहाँ पे पचहत्तर are not equal to zero. ये सारी चीज़ें समझ रहे हैं, इसीलिए इसको थोड़ा सा मैं फास्ट लिख दे रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे क्या किया गया है, भाज्य बराबर लिखा गया है, भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल। फिर देखिए यहाँ पे 345 के बाद आ जाएगा आपका 270, तो यहाँ पे लिखते हैं 270 बराबर, यहाँ पे लिखेंगे कि पचहत्तर गुणे तीन और प्लस शेषफल है पैंतालीस, पैंतालीस लिखते हैं are not equal to zero. फिर देखिए अब हमें लिखना है पचहत्तर को, तो यहाँ पे लिखेंगे पचहत्तर बराबर हमारे क्या हो जाएगा पैंतालीस गुणे एक, और यहाँ पे जो शेषफल है तीस है, तो यहाँ पे तीस are not equal to zero. फिर देखिए हमारा क्या है पैंतालीस है, तो यहाँ पे लिखते हैं पैंतालीस इक्वल टू तीस गुणे वन और प्लस हमारा हो जाएगा यहाँ पे fifteen are not equal to zero. और लास्ट वाला पे हम पहुँच चुके हैं, यहाँ पे देखिए लास्ट वाले को मैंने लिखा है, तो यहाँ पे लिखा जाएगा तीस बराबर पंद्रह गुणे दो, पंद्रह गुणे दो और यहाँ पे प्लस क्या हो जाएगा जीरो, यहाँ हो जाएगा आर इक्वल टू जीरो. यहाँ पे देखिए लास्ट में यहाँ पे नीचे आपको लिख देना है आंसर डाल के, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ आंसर डाल के आप लोग को लिखना है कि एच सी एफ कितना कितना हम लोग निकाले हैं कि नौ सौ साठ और क्या है एक हज़ार पाँच सौ पचहत्तर का यहाँ पे इक्वल टू कर देंगे। और ये लास्ट वाला जो भाजक हमारा आता है पंद्रह आया है, तो पंद्रह ही हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। तो इजीली क्या कर सकते हैं, इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं बड़े से बड़े क्वेश्चन को क्या कर सकते हैं सॉल्व कर सकते हैं। और मुझे आशा है ये प्रश्न आपको समझ में आ गया। अगर प्रश्न समझ में आ गया तो इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। फिर हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स को। इस वीडियो में आपको नाइन तक के प्रश्न देखने के लिए मिलेंगे। तो देखिए प्रश्न नंबर छः में भी हमें एच सी एफ ज्ञात करना, तो यहाँ भी हम क्या करेंगे छोटी वाली संख्या से बड़ी वाली संख्या में भाग करेंगे। यहाँ पे लिखा जाएगा 135 और यहाँ पे लिखा जाएगा 225। तो यहाँ पे देखिए एक बारी में ये जाएगा 135 यहाँ पे लिखना पड़ेगा और यहाँ पे माइनस करेंगे तो यहाँ पे तो जीरो हो जाएगा। यहाँ पे 12 में से हमें क्या करना पड़ेगा तीन माइनस करना पड़ेगा, तो यहाँ पे नौ बचेगा और ये तो कट के जीरो हो जाएगा। यहाँ पे फिर इसको भाजक बनाना है और यहाँ पे जो भाजक इसको भाज्य बनाना, तो यहाँ पे हो जाएगा एक सौ पैंतीस और यहाँ पे भी एक ही बार में ये जाएगा तो यहाँ पे लिखते हैं नब्बे और यहाँ पे माइनस करेंगे तो पाँच बचेगा। और तो यहाँ पे देखिए तेरह में से जब नौ घटाएंगे तो यहाँ पे इजीली बचेगा पैंतालीस, तो यहाँ पे पैंतालीस लिखते हैं। फिर यहाँ पे भाजक बनाते हैं और नब्बे को यहाँ बनाते हैं भाज्य, तो यहाँ पे देख सकते हैं इजीली हमारा दो बारी में कट जाएगा, तो ये हो जाएगा दो और यहाँ पे पैंतालीस दूना नब्बे होता है, ये कट जाएगा और जीरो यहाँ पे शेषफल हो जाएगा। तो यहाँ पे एच सी एफ तो हमारा पैंतालीस हो गया, लेकिन इसको लिखना है यूक्लिड विभाजक परिमेयिका द्वारा, तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे यूक्लिड, यहाँ पे क्या लिखा जाएगा यूक्लिड विभाजक, यहाँ पे लिखेंगे विभाजक, यहाँ पे लिखेंगे प्रमेयिका से लिख सकते हैं चाहे द्वारा लिख सकते हैं। तो यहाँ पे तरीका क्या है हमारा होता है भाज्य बराबर होता है भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल। तो यहाँ पे हमारा हो जाएगा 225 बराबर 135 गुणे एक प्लस हमारा हो जाएगा शेषफल यहाँ पे नब्बे, यहाँ लिखेंगे are not equal to zero और यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा 135 बराबर नब्बे गुणे एक और प्लस यहाँ पे शेषफल क्या है पैंतालीस, तो यहाँ पे लिखते हैं पैंतालीस are not equal to zero. Easily सारी चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। यहाँ पे देखिए नब्बे बराबर क्या हो जाएगा आपका पैंतालीस गुणे दो और प्लस यहाँ पे हो जाएगा ज़ीरो, आर इक्वल टू हो जाएगा यहाँ पे ज़ीरो। और यही हमारा क्या होता है लास्ट वाला जो भाजक होता है, यानी यहाँ पे जो पैंतालीस हमारा क्या हो जाएगा एच सी एफ हो जाएगा। तो यहाँ पे आप आंसर डाल के लिखिएगा कि एच सी एफ किसका किसका आपने निकाला है, तो आपने निकाला 135 और 225। तो यहाँ पे लिखेंगे 135 कामा 225 और इक्वल टू करके आप लिखिएगा 45। तो यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। तो इजीली क्या कर सकते हैं, इस तरीके से हम ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। और चलिए हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन सेवन नंबर का प्रश्न को हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे देखिए प्रश्न नंबर सात का हमारा आंसर सिर्फ यही हो जाएगा, ठीक है ना। अभी इसको मैं बताऊंगा ये क्या चीज़ है। यहाँ पे लिखा गया है कि यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका के अनुसार प्रत्येक धनात्मक पूर्णांक प्राकृतिक संख्या ए को किसी अन्य धनात्मक पूर्णांक बी से इस प्रकार विभाजित किया जाता है कि शेषफल आर प्राप्त होता है। जैसे स्टार्टिंग में मैंने बताया था कि यदि क्या किया जाए, बी से ए में भाग किया जाए तो यहाँ पे भागफल क्यू आए और यहाँ पे शेषफल आर आए, तो हम लोग यहाँ ए बराबर लिखते हैं कि बी क्यू प्लस आर लिखा जाता है, ठीक है ना। तो यही चीज़ यहाँ पे मेंशन किया गया, यही हमारा क्या है यूक्लिड विभाजन प्रमेय है, जिसके द्वारा हमने क्या किया प्रश्नों को सॉल्व किया है। यहाँ पे देखिए ये चीज़ क्या बता रहा है, तो यहाँ पे इस पॉइंट को आप समझ लीजिए क्या कह रहा है। ये बता रहा है कि जो शेषफल होता है, जैसे यहाँ पे जब भाग करते हैं तो जो शेषफल का मान होता है हमेशा क्या होता है, अपने भाजक से क्या होता है हमेशा छोटा होता है। ये जीरो हो सकता है, जीरो के बराबर हो सकता है, ठीक है ना ये, लेकिन क्या होता है हमेशा भाजक से ये क्या होता है छोटा होता है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं अगर पाँच से हम भाग करें यहाँ पे तेईस में, तो ये हमारा पाँच चौको यहाँ पे बीस हो जाएगा, यहाँ पे शेषफल क्या हो जाएगा तीन। तो यहाँ पे जो तीन हो रहा है हमेशा क्या हो रहा है इस पाँच से क्या होगा छोटा ही होगा, कभी भी इससे बड़ा ये नहीं हो सकता। तो यही इसके लिए क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। इसलिए आपको ये समझ में आ गया, अगर समझ में आ गया तो इसका स्क्रीन शॉट लिया। अभी दो प्रश्न और हम देखेंगे, प्रश्न नंबर यहाँ पे आठ और नौ को काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया, क्योंकि तभी आपको पूरा का पूरा वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा। देखिए प्रश्न नंबर आठ को हम इजीली सॉल्व कर सकते हैं। मैंने आपको एक फार्मूला बताया था, वो फार्मूला क्या था हमारा था कि ए बराबर हमारा होता है बी क्यू प्लस क्या होता है आर होता है। ए हमारा क्या होता है भाज्य होता है, बी हमारा भाजक होता है, क्यू हमारा क्या होता है भागफल होता है, और आर यहाँ पे क्या होता है शेषफल होता है। तो इस फार्मूले के द्वारा इजीली निकाल लेंगे। तो देखते हैं सबसे पहले दिया क्या है, तो यहाँ पे कह रहा है वह संख्या ज्ञात कीजिए जिसको इकसठ से विभाजित करने पर, इकसठ से विभाजित करने पर इकसठ हमारा भाजक हो रहा है। तो यहाँ पे हमारा जो बी की वैल्यू दिया हुआ है यहाँ पे इकसठ दिया हुआ है, और यहाँ देखिए यहाँ पे भागफल सत्ताईस प्राप्त हो रहा है। तो भागफल हमारा क्या है यहाँ पे क्यू है, तो क्यू की वैल्यू हमको दिया हुआ है सत्ताईस, और यहाँ पे देखिए शेषफल बत्तीस यानी आर की वैल्यू हमको दिया हुआ है यहाँ पे बत्तीस, और यहाँ पे भाज्य निकाला ए की वैल्यू हमसे पूछ रहा है। आप चाहे हिंदी में लिखना तो हिंदी में भी लिख सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे देखिए ए निकालने के लिए फार्मूला है, ए बराबर हमारा हो जाएगा बी क्यू प्लस हमारा क्या हो जाएगा आर।
यानी ए बराबर यहाँ पे हो जाएगा बी की वैल्यू मेरे पास इकसठ है तो इकसठ लिखते हैं, गुणे क्यू की वैल्यू सत्ताईस है तो सत्ताईस प्लस आर का मतलब होता है यहाँ पे बत्तीस हो गया इस आर की वैल्यू। तो ए बराबर यहाँ पे स्टूडेंट देखिए इसके स्टूडेंट जब इसका गुणा करेंगे तो आपका आएगा एक हज़ार छः सौ क्या आ जाएगा सैंतालीस प्लस बत्तीस, और यहाँ पे ए बराबर यहाँ पे हमें जोड़ लेना है तो यहाँ पे देखिए सात दो नौ हो जाएगा और चार तीन यह हो जाएगा सात, ये हमारा सोलह रहेगा ही, तो यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। तो इजीली क्या कर सकते हैं इस फार्मूले के द्वारा ऐसे प्रश्नों को हल कर सकते हैं। आप चाहें हिंदी में लिखना तो हिंदी में भी लिख सकते हैं। इसी प्रकार हम क्या करते हैं यहाँ पे सोल्यूशन नंबर डाल देते हैं यहाँ पे नाइन, बिल्कुल इसी के तरह से हमारा सॉल्व होगा। तो यहाँ पे देखिए क्या दिया हुआ है, कह रहे हैं संख्या तेरह पैंसठ को किस संख्या से विभाजित किया जाए, तो किस संख्या से विभाजित किया जाए यहाँ पे बी की वैल्यू पूछ रहा है और हमको दिया हुआ ए की वैल्यू यानी भाज्य हमको दिया हुआ है तेरह पैंसठ और यहाँ पे देखिए स्टूडेंट भागफल हमको दिया हुआ इकतीस यानी क्यू की वैल्यू हमको दिया हुआ इकतीस और यहाँ पे शेषफल दिया हुआ है बत्तीस यानी आर की वैल्यू हमको दिया हुआ है बत्तीस, हमसे बी की वैल्यू पूछ रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पे फार्मूला आपको सिंपली रख देना है कि ए बराबर फार्मूला होता है यहाँ पे बी क्यू प्लस क्या होता है आर, तो ए के जगह पे हो जाएगा तेरह पैंसठ और बराबर यहाँ हो जाएगा बी गुणे क्यू की वैल्यू इकतीस और यहाँ आर की वैल्यू हमारे पास है बत्तीस। यहाँ पे देखिए इसको सॉल्व करने का तरीका होता है कि ये प्लस है तो इधर करेंगे तो माइनस हो जाएगा, यानी तेरह पैंसठ और माइनस हो जाएगा बत्तीस बराबर बी गुणे आपका हो जाएगा इकतीस और यहाँ पे जब माइनस करेंगे तो यहाँ पे आएगा तेरह तैंतीस और बराबर हो जाएगा बी गुणे इकतीस, इकतीस गुणा इधर जाएगा तो भाग हो जाएगा यानी तेरह तैंतीस बट्टे हमारा क्या हो जाएगा इकतीस बराबर हो जाएगा बी। और यहाँ पे देखिए ये हमारा तैंतालीस बार में इजीली कट जाता है तो यहाँ पे बी बराबर क्या हो जाएगा तैंतालीस, तो यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। इजीली इसको भाग कीजिएगा, अगर कहीं भी दिक्कत हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। और मुझे आशा है प्रश्न नंबर एक से लेकर नाइन नंबर तक के प्रश्न आपको इजीली समझ में आ गए होंगे। और आप चाहते हैं कि बालाजी प्रकाशन का प्रत्येक चैप्टर का प्रत्येक क्वेश्चन का सोल्यूशन, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। प्ले लिस्ट में सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे। तो मिलते हैं किसी और नए वीडियो में, तब तक के लिए आपका धन्यवाद।